पांच राज्यों के चुनाम नतीजे साफ हो चुकी अब तक रुजान और नतीजों के मताबिक तमाम आरोपों के बाद भी ममताब एनर्जी ने पश्ची मंगाल में जबरदस्त वाप्से की नौर्टीज में पहली बार बीजेबी की सरकार बन रही है आजम में बीजेबी गटबंदन को स्पश्च पहुमत मिला है और कॉंग्रस को पांच राज्यों के चुनाम में फारे नुकसान हुआ अजम और केरल में जनता ने कॉंग्रस को सीरे से नकार दिया तमिलाडू में जैललिता की वादे पर जनता ने भरोसा जताया और जैललिता की सरकार बरकरार है केरल में गोचालू की आरोप से कॉंग्रिस सत्ता से बाहर हो गई जंता ने लेट गटबंदन पर भरोसा अज़ताया पोड़े चरी में फिलाल तृशंग को विधान सबागंती दिख रही है प्रधान मंत्री ने जैल अलिता ममताव एनर्जी को जीत की बधाई दी पांच राजो के चुनाम नतीज है कॉंग्रेस के लिए निराश करने वाले है पॉपाधयक राहूल गांदी ने केरल असम में हार्जविकार की राहूल गांदी ने ट्वीट कर कहा कि जंता का विश्वास हासिल करने की कोशिश करें मैं नॉर्थीज में पहली बार कमल खिलारुजानों में बीजेपी को भारी बहुमत मिलता दिख रहा है जब कि 15 साल से आसम की सत्ता पर काविज कॉंग्रेस की हालत खराब है आसम में बीजेपी की जीत में बांगलादेशी वोटर्स ने नेर नायक मोनिगाने भाई बीजेपी ने खेल मंत्री सर्वानंद सौनवाल को असम में मुख्य मंत्री पत का उमिदवार बनाया था असम के युवा तेज तरार ने था सौनवाल चातर राजनीती का रास्ता तैकर के आए हैं और महां के जमस्यों और जंता की उमिदों को बेटर जानते हैं आज वोटों की गिंती शूरू होने जे पहले स्रवानंद सौनवाल ने मंदिर जाकर पूजा भी की और ढब टहता काई नकीजों से और अर ताहा की असम में विकास के लिए जंता ने उने चेना है अच्छे बीजिब सब्सक्राइब तो फेली पर बेरेश करें वर्ट बजी करें च्छतिय नूदा रहारा जीजिए विछे बार्वें आप करेंश दुद आपकल्ड व्युए पर नौर्ट अब्सक्यां प्रेंप इस्टेट है, रहे देख बार्सांप। बीजेपी ने पहली बार नौर्ट इस्ट में एंट्री की है और एंट्री भी थमाकेदार दो तीयाई बहुमत के साथ बीजेपी कर डवेंदान असम की सत्ता पर काबिज होने जा रही है ऐसे में पार्टी नताओं की खुशी लाजमी है बीजेपी ने तोर केंद्रेमान च्री रविशंक प्रसाद ने जीत कश्रे पार्टी की कारिकरता और मोधी सरकार की नीतियों को दिया है लेखिए आसाम के अगर आप पूरी राजिजे को देखें तो मैं वहाँ बहुत दिन से प्रचार करता रहा हूँ मैं जानता हूँ उस प्रदेश को बीजेपी की ओर लोग बढ़ रहे थे लोग सबा में काफी सीटे हम लोग जीती हैं आपको मालू है नौर्ट इस्ट के बाकी राकों में हम कॉलिशन गवर्मेंट में रहे हैं लेकिन इस बार हमें लगबग तीन चौथाई भी बहुमत के आसार लग रहे हैं आपर आसाम, लो़र आसाम, बराक वैली, टी गार्डन सब जगा हमें समर्थर मिला हैं इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि वहा के लोग बीजेपी को एक सार्थक विकल गुड गवर्निस का रूप में देख रहे हैं केंद्रबंत्री माहिच शर्मा ने कहना है कि पीम मोदी का सपना अपुर्वूतर में कमल खिले आसम से शुरुवात हो चुकी है, इसी के साथ कॉंग्रस में भारत के भी शुरुवात हो चुकी है आसम में जीत के बाद बीजेपी में उत्सा है नौर्थीस में पहली बार कमल खिला है पश्यमंगाल में ममताब एनरजी ने एक बार फिर वापसी की है दो ती हाई बहुमत के बाद ममताब एनरजी ने मोदी पर हमला बोला और उने कहा कि दिली से डराने की कोशिश हुए लेकिन अरजन की तरहे विकास ही उनका लक्षे है पश्यमंगाल में ममताब की जीत से कॉंग्रस और लेफ्ट का अधारगू ठाचा खत्म हो गया ममताब एनरजी की जमेनी कारेकरताओं की कड़ी महनत काम आई है नतीजे बताते हैं कि ममता की जनोप योगी नीतिया जनता तक सही तरीके से पहुंच पाए ममताब एनरजी राजी में सामप्रदाइक धुरुवी करन करने में काम आई रही मांगलादेशी वोट भी सीधे सीधे ममता की खाते में गए जीत के बाद ममताब एनरजी से पूछा गया कि इतनी बड़ी जीत के बाद क्या वो प्रधान मंत्री पत के लिए दावेदारी कर सकती है ममताब एनरजी ने कहा कि वो बड़े पदों पर भी काम कर सकती है ममताब कर स्कती है जीत के बाद मनतब एनरजी ने कहा कि उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में जो बाते कहीं थी वो किया और अगर जीएस्टी बिल जनता के हित में होगा तो बीजीपी का समर्थन करेंगी टाने मेनिफेस्टों जो महम जयते हो आप हमारा वाद करते हैं एलेक्शन कर चायी मिफुनाव कर एडाएँ थाने हम इसिके करते हैं तो इससे करके जो वादा हम करते है वो फुरा हम निखाते हैं अगर इसमें आएगी तो हम इसको स्वाशिट करेंगा परशी बंगाले उन्तब एनरजी की धमाकेदार जीत पर एसल ग्रूप के चेर्मेंट डॉक्टर सुभाश चंद्रा ने बधाई दी डॉक्टर चंद्रा ने कहा कि दीदी को पूरा बंगाल प्यार करता है लिफ्ट के लिए चुनाब मिले जूले नतीजे वाले रहे जहां परशी मंगाल में उसे हार का सामना करना पड़ा तो वहीं केरल में उसमें जीत कर सक्ता में वापसी की है सीपियम नेता ब्रिंदा करात ने कहा है कि सीपिया आए कॉंग्रस के साथ गटबंदन परसा मिक्षा करेंगी और केरल में जीत पर कहा कि ब्रस्ट चाय के वहाँ यूडी एफ की हार हुई है केंद्रे बंत्री प्रकाष जावडेकर ने चुनावों में बीजेपी की प्रदर्शन को शानदार बताया तमिलाडू में जालेलिता ने सब्ता में वापसी का रितिहास बनाया कॉंग्रस और करना नेधी मिलकर बीजेपिया लालीता को ठक कर नहीं दे पाए कॉंग्रस के हाथ से केरेल फिसल गया रुजाना में लडीफ को भारी बहुमत मिलता दिक रहा है कॉंग्रस के हाथ से केरेल फिसल गया रुजाना में लडीफ को भारी बहुमत मिलता दिक रहा है कॉंग्रस में हार मानगी केरेल में विस्टर चार का मुद्धा यूडीफ सरकार पर भारी पड़ा कॉंग्रस के अंदरूनी कले चुनावों में भारी पड़ी केरेल में सरकार विरोधीन लेहर नतीजों पर भारी पड़े पशिमंगाल में त्रिनमूल कॉंग्रस की वापसी पर ममता बेनर जी की भाई बाबूल बेनर जी ने कहा कि पशिमंगाल में ममता के विकास के नीती की जीत है पशिमंगाल में दुबारा जीत हासिल करने पर टीमसी कारेकरताओं में जबरदस्त खुशी है कॉलकता में त्रिनमुल समर्थ तक पारंपरिक करीके से जीत की खुशिया मना रहे हैं शंक फूक कर और खंटे वजा कर समर्थ को नारे लगाए चारों राजियों में करारी हार के बाद कॉंगरस ने प्रदेश एकाईयों को हार के लिए जिम्मधार चलाया कॉंगरस ने तब पीसी चाको ने कहा कि इस हार के लिए कॉंगरस ने तृत्व नहीं बल्कि राजियों के नेता जिम्मधार है पांच राजे में चुराफ के नतीजों के बाद बीजेपी में उत्साया बीजेपी नेता राम बाधम ने कहा कि असाम और केरल की जंता ने कॉंग्रस को नकार दिया पांच राजे में हुए चुराफ के नतीजों के लिए निराश्या जनक रहे पांच में से चार राजो में कॉंग्रेस का अधार बूर धांचा खत्म हो गया कॉंग्रेस के हाथ से दो राजो की सरकार निकल गई पांच राजो को चुनाफ चार एक से हारने की बाद कॉंग्रेस ने कहा कि हार जीत लगातार चलने वाली एक प्रक्रिया है अब कॉंग्रस पार्टी हार की कारणों का पता लगाने के लियात्म मन्थन करेगी चार राज्यों में कॉंग्रस और कॉंग्रस गटबंदन दोनों को हार मिले अब बीजेबी का दावा है देश को कॉंग्रस मुक्त करने का सपना कॉंग्रेस के उपादे अक्स्रावल गांधी पूरा करेंगे